हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे NZ versus AUS Dream11 prediction. Second T twenty international है, न्यूजीलैंड में हो गया बहुत बड़ा चेंज, टीम सऊदी नहीं खेलने वाले मैच आ गए हैं ट्रेंट बोल्ट दोस्तों। तो बड़ी न्यूज है, मैथ्यू वेड ने भी ऑस्ट्रेलिया को ज्वाइन कर लिया है। सब बातें करेंगे, लाइनअप में क्या चेंजेस होगी वो भी बातें करेंगे और पहले मैच की कहानी भी जानेंगे। लेकिन सारी बातें चल ही रही है। अच्छी बात पता है क्या है, वुमेन आईपीएल की वीडियो आ चुकी है। यदि आपने वुमेन आईपीएल की वीडियो नहीं देखी है आप जरूर देखें। पहला मैच है, 18 करोड़ की बड़ी ग्रैंड लीग है, कोशिश करेंगे बेस्ट से बेस्ट करने की। वो वीडियो आप जरूर देखें, मैं आपको सजेस्ट करूंगा दोस्तों। टेलीग्राम पे दोस्तों अगर आपने हमें ज्वाइन नहीं किया, वेरीफाइड चैनल है, यहाँ पे मैं आपको ग्राउंड रिपोर्ट, पिच रिपोर्ट, सारा जो बल्लेबाजी में मेरे को लगता है क्रम होगा इंपॉर्टेंट, और ऑडियोज मेरे आखिरी मिनट तक आपको देता हूं ताकि आप बेस्ट से बेस्ट कर पाओ। यूट्यूब पे अगर आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करोगे तभी मेरी वीडियो नोटिफिकेशंस पाओगे, सबसे पहले देख पाओगे और विनिंग जल्दी से कर पाओगे। तो क्या करो, सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करो, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, कुछ आपसे कभी मांगा नहीं जाएगा, बस थोड़ा सा प्यार देते रहोगे तो बहुत बढ़िया लगता है। अब आज का मैच है भाई ईडन पार्क ऑकलैंड पे। ईडन पार्क ऑकलैंड को जरा अगर आप देखो यहाँ पे काफी सुंदर है भाई, काफी बढ़िया लगता है देखने में, क्योंकि भाई ग्राउंड है छोटा और ये मल्टीपर्पज ग्राउंड है, ठीक है। लेकिन भाई ग्राउंड छोटा तो है, आप देखो कितना छोटा लग रहा है। इसमें जो थर्टी यार्ड सर्कल के बाहर का एरिया है ना, वो बाउंड्री काफी छोटी है, यानी कि एरिया छोटा होने से चौके छक्के लगते हैं। 200 रन भी लग जाए तो हैरान मत होना, ग्राउंड छोटा है, चौके छक्कों की बरसात हो सकती है। हालांकि हवा में गेंद थोड़ी सी घूमती है यहाँ पे, तो फास्ट बॉलर्स को, स्विंग बॉलर्स को एडवांटेज मिल जाता है। भाई यहाँ पे अगर आप देखो ना, पिछले ही मैच में न्यूजीलैंड ने 226 मारे और पाकिस्तान ने मार दिए थे 180, 18 ओवर में ऑल आउट हो गई थी। मतलब अगर ये भी 20 ओवर खेलते 200 लगा देते। ओवरऑल 18 में 16 विकेट फास्ट, तो clear advantage to fast bowlers as well as batters. ये वाले मैच में भी 196 लगा, टाई हो गया था मैच, ठीक है। बहुत बढ़िया मैच था ये वाला, देखने वाला मैच था। न्यूजीलैंड और बांग्लादेश का एक मैच हुआ था, ऑफकोर्स न्यूजीलैंड उसमें इजीली विन कर गई थी दोस्तों। वो मैच थोड़ा सा रेन की वजह से छोटा हो गया था, इसलिए स्कोरिंग आपको कम देखने को मिल रही है। यहाँ पे एकमात्र मैच है जहां स्पिन को ज्यादा विकेटें गई थी, 6 विकेट स्पिन को भी मिली थी। बट ओवरऑल 45 में 33 फास्ट है, 10 स्पिन है एंड 2 रन आउट। आपको क्लियर एडवांटेज देखने को मिलेगा पेस बॉलर्स का स्पिनर्स के ऊपर दोस्तों। जो ये वाला मैच था दोस्तों, इसमें सुपर ओवर हुआ था और श्रीलंका ने वो सुपर ओवर विन कर लिया था। ओवरऑल अगर आप इस वेन्यू के आप स्टैट्स देखो दोस्तों, मार्क चैपमैन यहाँ के ही प्लेयर है, ग्लेन फिलिप्स यहाँ के प्लेयर है, ऑकलैंड में काफी क्रिकेट खेली है, तो नाम तो आना ही था। 6 मैच में 117 रन चैपमैन के हैं, 23 का एवरेज। ये इंटरनेशनल स्टैट्स है। डोमेस्टिकली चैपमैन और इवन ग्लेन फिलिप्स का अच्छा रिकॉर्ड है। ओवरऑल यहाँ पे वैसे इंटरनेशनली फिन एलन के 2 मैच में 105 रन है, एक हाफ सेंचुरी भी है। बाकी नंबर्स में मैक्सवेल का एक हाफ सेंचुरी, यहाँ पे 2 मैच में 51 है, हाफ सेंचुरी नहीं है, बट टोटल 2 मैच में 51 है और एक ही बार आउट हुआ है इस ग्राउंड पे। सो कहीं ना कहीं डिसेंट रिकॉर्ड है उनका भी। मैक्सवेल का तो यार रिकॉर्ड ठीक है, लेकिन कॉनवे की स्ट्रगल है भाई, ये देख के थोड़ा अजीब लगा। हालांकि इट्स ऑकलैंड, ऑकलैंड में रन जब लगेंगे तो भाई सीधा सीधा 70-80 भी लग सकते हैं। मोस्ट विकेट्स 7 मैच में 11 विकेट एडम मिल्न का।
ईश सोढ़ी ग्यारह में ग्यारह, फर्गसन चार में दस, यानी फर्गसन वो भी ऑकलैंड में क्रिकेट काफी खेले हैं, चार में दस विकेट है, इस ग्राउंड को पसंद करते हैं। सेंटर बारह में नौ, ट्रेंट बोल्ट एट में एट, बेन सियर्स एक में दो विकेट है और ग्लेन फिलिप्स आपके लिए छह में सिर्फ एक विकेट इस ग्राउंड पे। अब यहां तो आपने दोस्तों देख लिए थे स्टैट्स पूरे हेड टू हेड के। अब हम बात करेंगे लास्ट मैचेस में क्या हुआ है उसके बारे में और ओवरऑल समरी। तो वेन्यू हमने देख लिया, अब हेड टू हेड की बारी है। टोटल सत्रह मैच में पांच न्यूजीलैंड जीती, ऑस्ट्रेलिया ग्यारह, एक हुआ है टाई। दोस्तों जो ये मैच टाई है ये एक्चुअल में न्यूजीलैंड ही विन करी थी, तो आप न्यूजीलैंड के छह विन भी मान सकते हो, क्योंकि जो मैच सुपर ओवर में गया था उस सुपर ओवर को न्यूजीलैंड ने विन किया था। अब यहां आप देख रहे हो दोस्तों लास्ट हेड टू हेड इक्कीस फरवरी दो हज़ार चौबीस, अभी का ही तो मैच है भाई। दो सौ पंद्रह न्यूजीलैंड ने किया, ऑस्ट्रेलिया ने आखिरी बॉल पे टिम डेविड की बाउंड्री की बदौलत मैच विन किया। वैसे मिचेल मार्श बहुत जबरदस्त खेले थे। आइए देखते हैं किसने कैसी स्कोरिंग करी थी। सबसे पहले जो आपको देखने को मिलेगा, रविंद्रन ने अड़सठ किए थे, कॉनवे ने 63, फिन एलन ने अच्छी शुरुआत करी थी बत्तीस रन, दो विकेट मिचेल सैंटनर। ऑस्ट्रेलिया से परफॉर्म किया मिचेल मार्श ने बहत्तर नॉट आउट और एक विकेट, डेविड वार्नर बत्तीस, टिम डेविड इकतीस बाद और मैक्सवेल ने किए थे पच्चीस। दोस्तों जो ये वाला मैच है इसमें न्यूजीलैंड के दो सौ आए थे, ऑस्ट्रेलिया को एक सौ ग्यारह पे रोक डाला था और बहुत बढ़िया से नवासी रन से विन किया था। कॉनवे बानवे नॉट आउट किए थे उस मैच में भी, यहां पे भी रन है। फिन एलन बयालीस यहां पे भी रन है। सैंटनर तीन विकेट, यहां पर भी विकेट है। टिम साउदी तीन विकेट, हालांकि टिम साउदी के इस मैच में खेलने की उम्मीद कम है। ग्लेन मैक्सवेल अट्ठाईस, जॉश हेजलवुड दो विकेट। दोस्तों ये थे लास्ट टाइम के परफॉर्मर्स जो आपको पिछले दो हेड टू हेड में मिले थे। Overall head to head number आप यहां देख रहे हो, ग्लेन मैक्सवेल तो हैं ही, लेकिन कॉनवे का नाम टॉप पे आ गया है। लास्ट मैच की नॉक काफी अच्छी थी कॉनवे की, बढ़िया खेले हैं। थ्री हाफ सेंचुरीज है इनकी, सीधा सीधा देखोगे अगर आप ऑस्ट्रेलिया के सामने सात मैचेस में। मिचेल मार्श की अब दो हाफ सेंचुरीज हो गई हैं, लास्ट मैच में बढ़िया खेले थे, एवरेज बयालीस का हो गया है। लास्ट मैच की नॉक के बाद ब्रिलियंट ही प्लेड एंड लास्ट तक रहे, वो बड़ी बात थी। वार्नर का चौबीस का ही एवरेज है, दो हाफ सेंचुरी है, डिसेंट सा खेले हैं, बहुत बढ़िया भी नहीं बहुत खराब भी नहीं। फिलिप्स आठ मैच एक सौ पैंतीस। ओवरऑल रिकॉर्ड देखोगे तो रविंद्रन का पहला ही मैच था, अड़सठ रन की नॉक उनकी भी आ गई। गेंदबाजी में काफी अच्छा किया है ईश सोढ़ी ने, लेकिन पिछले मैच में काम नहीं आए। बारह में सत्रह विकेट, बोल्ट दस में चौदह, सेंटर दस में चौदह, दस में सात एडम जैम्पा, ये भी काम नहीं आए थे, ठीक है। तीन में पांच हेजलवुड, मैक्सवेल को बारह में चार, फर्गसन दो में दो, मिचेल मार्श की नौ में दो विकेट भी है, जिसमें से एक तो भाई लास्ट मैच में ही थी और बढ़िया बॉलिंग करी थी मार्श ने। ओवरऑल नंबर्स आपको दोस्तों देखने को मिल ही रहे हैं। हम बढ़ते हैं दोस्तों आगे, आगे हम आ गए हैं। यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है New Zealand player roles plus recent form. इसमें टिम साउदी तो बाहर की है, मैंने ट्रेंट बोल्ट को डाला है क्योंकि न्यूज यही है टिम साउदी को टेस्ट मैचेस होने वाले हैं आगे जो ऑस्ट्रेलिया से ही, उसके लिए रेस्ट दिया है। काफी टाइम से वो खेल रहे हैं, अभी हाल ही में भी उन्होंने एक टेस्ट सीरीज खेली थी जो अभी न्यूजीलैंड को आपको पता है मैच खिलाए गए थे साउथ अफ्रीका के सामने वहां पे, लेकिन ट्रेंट बोल्ट I think खेलेंगे, लेफ्ट आर्म फास्ट है, फॉर्म देखोगे दो जीरो एक जीरो एक दो जीरो एक दो तीन विकेट, अच्छे लेफ्ट आर्मर है, काफी माहिर है, विकेट टेकर है बड़े, तो काफी एक न्यूजीलैंड के लिए अच्छी एडिशन हो गई है। बाकी सबका आप फॉर्म देख सकते हो, क्लार्कसन भी खेल रहे हैं, क्लार्कसन का भी आप फॉर्म देख सकते हो, नॉर्मली फॉर्म है, कुछ बहुत अच्छा नहीं किया है। अब डिवॉन कॉनवे और फिन एलन की ओपनिंग जोड़ी चल रही है, मेरे हिसाब से वही रहेगी। रविंद्रन है, फिलिप्स है, चैपमैन, सब कुछ वैसे ही रहना चाहिए। एक चेंज जरूर होगा, ट्रेंट बोल्ट आएंगे सऊदी की जगह, बाकी मेरे हिसाब से टीम सेम रहेगी। परफॉर्मेंस देखते हैं भाई, परफॉर्मेंस वही है जो हमने डिस्कस ऑलरेडी करा। कॉनवे बढ़िया खेले थे, 63 अच्छी पारी थी, 32 बहुत बढ़िया स्टार्ट करी थी फिन एलन ने, स्टार्क की बॉल पे आउट हो गए थे। रविंद्रन का स्टार्ट अच्छा नहीं था, फंस रहे थे बहुत ज्यादा, चार रन पे थे जब इनका एक कैच नो मैंस लैंड में गया था, अगर वो कैच हो जाता तो भाई न्यूजीलैंड की पारी फंस जाती। Glenn Phillips 19 not out, 18 not out Chapman, और किसी को बल्लेबाजी का मौका नहीं मिला दोस्तों। और बॉलिंग भी इनकी सॉर्टेड थी, सबको चार ओवर करवाए। स्पिनर्स में सेंटनर छाए लेकिन ईश सोढ़ी बिल्कुल नहीं छाए। सेंटनर को मिल गई दो विकेट, चार ओवर बयालीस रन दो विकेट, ठीक है। इनका ओवर था सातवां, नौवां, बारहवां और सत्रहवां। फर्गसन चार ओवर तेईस पे एक बेहतरीन बॉलिंग करी थी, I think pick of the bowlers थे। चार ओवर में तेईस रन देना ऐसे मैच में जहां दो सौ रन बज रहे हैं, आप समझ सकते हो काफी बढ़िया बल्लेबाज गेंदबाजी हो गई। बट अब फर्गसन ऑकलैंड में आ गए हैं जहां पे वैसे ही इनका रिकॉर्ड बढ़िया है, चार मैचेस में दस विकेट हैं, डोमेस्टिकली भी ऑकलैंड में काफी खेले हैं, तो कहीं ना कहीं फर्गसन का डिफरेंशियल काम बनेगा। चार ओवर तिरपन पे एक Adam Milne, second fourth thirteen nineteen over था, डेथ में भी एक ओवर किया था, विकेट भी निकाली थी। चार ओवर बयालीस पे जीरो और चार ओवर बावन पे जीरो सोडी और सऊदी, जो इंटरेस्टिंगली इस वेन्यू के टॉप विकेट टेकर थे, बट इनको लास्ट मैच में पिटाई का सामना करना पड़ा। अब बोल्ट आएंगे तो मुझे लगता है बोल्ट भी स्टार्ट में ओवर करेंगे, लॉकी फर्गसन को डेथ बॉलर का रोल मिलने वाला है। आइए एक बार इनके हम देख लेते हैं फटाफट से फुल स्टैट्स इन्फो। सबका स्टैट्स है, किसी भी बैटर का आपको देखना है। लेट से will young 100 match 94 innings 2313 run 26 का लगभग एवरेज है, दो शतक है, 14 अर्धशतक, ऐसे आप किसी का भी रीड कर सकते हो, ठीक है। अब बॉलिंग पे आ गए हैं, ट्रेंट बोल्ट का नाम डाल दिया है, फोटो भी डाल दिया आपके लिए। 206 मैच में 241 विकेट है, इंपॉर्टेंट है, बल्ले से मत देखो, गेंदबाजी से जरूर काम कर सकते हैं। अब हम आ गए ऑस्ट्रेलिया की टीम पे, इनकी टीम में भी एक चेंज है भाई, इनकी टीम में बड़ा चेंज है। यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं मैथ्यू वेड। मैथ्यू वेड ने क्या किया भाई, सेवन नॉट आउट, पिछले मैच में बल्लेबाजी नहीं आई उसके, फिर इक्कीस तिरसठ चौदह पंद्रह एक बयासी, कहीं ना कहीं अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन भाई ऑस्ट्रेलिया इनको काफी नीचे खिलाती है नंबर सात पे, इसलिए मैं ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं होता फैंटेसी टीम के लिए, क्योंकि पॉइंट पोटेंशियल नीचे कम हो जाता है। आप बॉलर्स का भी एक बार फॉर्म देख लो, क्योंकि चांसेस है नेथन एलिस और स्पेंसर जॉनसन में से कोई खेल जाए, स्टार्क कमिंस को रेस्ट दिया जा सकता है। मैं क्यों ऐसा बोल रहा हूं, क्योंकि भाई ऑस्ट्रेलिया ने पहले ही बोला था हम प्लेयर रोटेट करेंगे, इवन इनका बल्लेबाजी क्रम चेंज हो सकता है।
अब मैंने यही लाइनअप रखी है जो लास्ट मैच में है, बट मेरे को एक फीलिंग है, मेरी फीलिंग बता रहा हूँ क्या है, क्या चेंज हो सकता है, वो ध्यान से सुन लेना। ये वही टीम है जो लास्ट मैच में खेली थी। देखो वार्नर और हेड से ओपनिंग, थर्ड पे मार्श, मुझे लगता है यहाँ पे स्टीव स्मिथ की एंट्री होने वाली है इस मैच में या फिर थर्ड मैच में, एक में हो जाएगी। फिर पांच पे मैक्सवेल, इंग्लिश मुझे लगता है बाहर जाएंगे डेविड, और फिर आ जाएंगे मैथ्यू वेड, मैथ्यू शॉर्ट की जगह वेड आ जाएंगे शॉर्ट की जगह। बाकी बॉलिंग में आप पास विकल्प है, आपको चेंज करना है तो फिर आप लेके आ सकते हो स्पेंसर जॉनसन को भी, नेथन एलिस को भी। टीम रोटेट करेगी, एक तो आगे टेस्ट मैच है, ठीक है, तो स्टार्क को, कमिंस को थोड़ा रेस्ट देना चाहेंगे, आगे टेस्ट मैच है इसलिए। और जो सबसे बड़ी बात है ना वो ये है कि भाई आगे आने वाली आईपीएल में ये दोनों खेलने वाले हैं, पैट कमिंस, स्टार्क। लेकिन भाई साहब जॉश हेजलवुड नहीं खेलेंगे। आई थिंक इनकी वाइफ प्रेग्नेंट है जिस वजह से इन्होंने ऑप्ट आउट किया आईपीएल से। तो अगर यही रीज़न है तो आपको दो तीन महीने रेस्ट करते तो दिखेंगे ये। तो यहाँ ऑस्ट्रेलिया इनको जरूर खिलाना चाहेगी कि वर्ल्ड कप टी ट्वेंटी से पहले हेजलवुड क्या कर रहे हैं हम देख लेते हैं। तो ये रीज़न है जिससे मुझे यकीन है कि हेजलवुड खेल सकते हैं, स्टार्क कमिंस में से किसी को रेस्ट दिया जा सकता है। और लेफ्ट आर्मर की जगह लेफ्ट आर्मर का ऑप्शन है क्लियर कट आप पास स्पेंसर जॉनसन, पैट कमिंस की जगह आप पास ऑप्शन है क्लियर कट नेथन एलिस। तो ये जो चेंजेस हैं ये हो सकते हैं ऑस्ट्रेलिया की लाइनअप में, प्लीज फोकस करके चलना। जैसे मैं बता रहा हूँ स्टीव स्मिथ नंबर चार पे आ सकते हैं, सात पे मैथ्यू वेड आ सकते हैं डायरेक्टली, और स्टीव स्मिथ आएंगे तो इंग्लिश बाहर जाएंगे और शॉर्ट की जगह वेड आएंगे। इंग्लिश बाहर जाएंगे ना तो मैक्सवेल का बल्लेबाजी क्रम नीचे हो सकता है। आई होप आप अच्छे से समझ गए। अब आइए स्कोरिंग देखते हैं पहले मैच की। भाई वार्नर ने डिसेंट किया था, बत्तीस रन किए, ट्रेविस हेड चौबीस, सेवेंटी टू not out की अमेजिंग पारी थी मिचेल मार्श की, पच्चीस run Maxwell, बीस Inglis, Tim David thirty one, सबने कुछ कुछ स्कोर किया और एंड में ये जीत गए। अच्छा चेस था, बढ़िया चेस था, इजी चेस नहीं था भाई। फर्गसन की बॉलिंग काफी अच्छी थी, उसके बावजूद इन्होंने विन किया, तो भाई काफी अच्छा काम इन्होंने कर दिया था। मैथ्यू शॉर्ट, पैट कमिंस बल्लेबाजी की जरूरत नहीं पड़ी। गेंदबाजी में इन्होंने कुल छह बॉलर यूज किए थे, मैथ्यू शॉर्ट को यूज नहीं किया। भाई यहाँ पे ना थोड़ी सी पिटाई हो गई थी मैक्सवेल की, इनको दो ओवर मिले थे जिसमें एक ओवर पावर प्ले में भी था। एक ओवर में भाई ये एक मैच में इनका जो पहला ही मैच था दो ओवर डाले हैं, जीरो विकेट, थर्ड और टेंथ ओवर डाला था, पिटाई हो गई थी काफी। देन दोस्तों यहाँ पे एडम जैम्पा, इनको तीन ओवर ही मिले थे। भाई तीन ओवर ही क्यों मिले? क्योंकि भाई बहुत पिटाई हुई स्पिनर्स की यार, खासा पिटाई हो गई थी। आप देखोगे नौवां ग्यारहवां पंद्रह ओवर था लेकिन विकेट नहीं मिला इनको। चार ओवर छत्तीस पे जीरो, हेजलवुड इकोनॉमिकल थे, पहला ओवर महंगा गया था बट फिर भी टीम ने ट्रस्ट किया, ओवर दिए। चौदहवां और अठारहवां ओवर था। पैट कमिंस ने आके ट्वेंटी ओवर भी डाला था, एक विकेट था। स्टार्क ने फर्स्ट सिक्स ट्वेल्थ नाइनटीन्थ एक विकेट था। मिच जो इनको छठे ओवर में मिला था। मिचेल मार्श ने तीन ओवर किए थे, एक विकेट मिला था। तो मिचेल मार्श भी अगर खुद को यूज कर रहे हैं काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि विकेट भी ले जाएं अगर बल्लेबाजी में, तो आपने देखा ही कितना बढ़िया नॉक खेला, लास्ट तक रहे और टीम को जिताया भी। अब इनके भी आप फुल स्टैट्स देख लो। अब एक बार मैथ्यू वेड आ गए हैं तो उन्हीं की बात करते हैं। दो सौ तिरपन मैच में पांच हजार रन है, सत्ताईस एवरेज है, एक शतक सत्ताईस अर्धशतक। ऐसी आप स्मिथ का या जिसका भी आपको रीड करना है कर लो, क्योंकि चेंजेस होंगे।
बॉलिंग में लेट से स्पेंसर जॉनसन का आप रीड करना चाहते हो, इकतीस मैच में अड़तीस विकेटें हैं, बल्ले से सिर्फ सोलह रन है तो बल्ले का काम नहीं है ज्यादा, ओवरऑल आप रीड कर सकते हो। हम हमने सब कुछ देख लिया, मैचअप अपडेट किए हैं तो आइए मैचअप भी देखते हैं। फिन एलन लास्ट मैच में स्टार्क ने इनको आउट किया, बढ़िया खेले थे वैसे ये, बट स्टार्क ने इनको आउट किया, हेजलवुड ने पास्ट में कर रखा है। भाई डिवॉन कॉनवे पिछले मैच में मार्श का शिकार बने और एक दो बार ना मार्श ने इनको फंसाया था, बट ये बच गए थे। चॉप ऑन होने वाले थे, यानी एज लग के लगने लगा था, इनसाइड एज पे बोल्ड होने वाले थे, बट बच गए कॉनवे। फाइनली इनको मार्श नहीं आउट किया। जैम्पा ने इनको तीन बार आउट किया, जिसमें से दो बार टी ट्वेंटी है, एक बार वनडे। हेजलवुड ने एक बार वनडे। पहली बार पैट कमिंस के आगे टी ट्वेंटी में जब रचिन खेले उन्हीं पे आउट हुए, वनडे में भी जब खेले थे ये उस पर भी पैट कमिंस नहीं आउट किया था। तो रविंद्रनाथ कमिंस के आगे थोड़ा फंसे हैं। बाकी फिलिप्स और चैपमैन नॉट आउट थे पिछले मैच, लेकिन ओवरऑल दो बार हेजलवुड ने आउट किया, सबसे ज्यादा खतरा वही पोस्ट कर रहे हैं ग्लेन फिलिप्स को, बाकी नॉर्मल है, एक बार जैम्पा रीड कर सकते हो। यहाँ चैपमैन की एक गेंद यहाँ पे खेलने को मिली है जो उन्होंने खेली जैम्पा के आगे, उसी पे विकेट है, ठीक है, ये चीज देख के चला। ऑफकोर्स अब उतनी स्पिन विकेट्स नहीं है, but still matchups are matchups, तो वो हमने देख लिए। अब हम आ गए हैं दोस्तों वार्नर के ऊपर। लास्ट मैच में सैंटनर ने किया शिकार और हमने पहले भी बात करी थी सैंटनर ने आउट कर रखा है पहले भी, तो अब सैंटनर की दो विकेटें हो गई इनके सामने, इकोनॉमिकल भी रहे हैं, प्लस लास्ट मैच में भी किया है और वनडे में भी एक बार कर रखा है। बोल्ट ने इनको कई बार आउट किया, बड़ा मैचअप है, बोल्ट ने रन भी नहीं करने दिए। बोल्ट के आने से वार्नर को थोड़ा खतरा है क्योंकि बयासी गेंद में सतहत्तर रन तीन बार आउट हुए हैं टी ट्वेंटी में और दो बार वनडे में, ठीक है, ये दो वनडे के हैं, ये दो टी ट्वेंटी के। बयासी गेंद में सतहत्तर रन मतलब हंड्रेड से भी कम स्ट्राइक रेट। सोडी ने भी दो बार आउट किया, फर्गसन ने तीन बार किया, तीनों बार वनडे में। नाउ ट्रेविस हेड, ये लास्ट मैच में एडम मिल पे आउट हुए थे, वनडे में बोल्ट पे आउट हुए हैं, वनडे में ही सैंटनर पे, बट इनका भी एक खासा जो मैं ट्रेंड देख रहा हूँ, बोल्ट और मिलने जैसे बॉलर्स के आगे आउट हो सकते हैं। मिचेल मार्श लास्ट मैच बढ़िया खेले थे, सोडी के आगे एक बार आउट है, सैंटनर के आगे आउट है, बोल्ट के आगे बढ़िया खेले हैं, मिल के आगे बढ़िया खेले हैं, बोल्ट के आगे वनडे में आउट है। बोल्ट ने वनडे में सबको आउट किया है, स्टीव स्मिथ को भी तीन बार आउट कर रखा है, अभी दिखाऊंगा मैचअप। लेकिन मैक्सवेल पे आते हैं पहले। लास्ट मैच में फर्गसन ने इनको आउट किया, सोलह गेंद में तेईस रन देके दो बार आउट किया, फर्गसन ने इनको तंग किया पास्ट में। बोल्ट ने भी इनको कई बार आउट किया, छह बार वनडे क्रिकेट में आउट किया बोल्ट ने और तीन बार टी ट्वेंटी में। तो बोल्ट के आते ही काफी जोल्ट दे सकते हैं वो मैक्सवेल को। बाकी इनका स्पिनर्स के आगे भी मैचअप पे आउट बहुत होते हैं क्योंकि ये मार नहीं जाते हैं, तो मैक्सवेल का सबके आगे विकेट है, बट बोल्ट और फर्गसन के आगे थोड़ा खासा ट्रबल लग रहा है। इंग्लिश लास्ट मैच में सैंटनर पे गए, मिल ने भी आउट कर रखा है, बोल्ट ने वनडे में, बोल्ट ने ना वनडे में सबको कर रखा है, तो ये चीज मैं ना भी बोलूं तो मान के चलो सबके केस में, आप देखते जाना। टिम डेविड सैंटनर के आगे आउट है, Matthew Wade again Trent Boult के आगे चार बार टी ट्वेंटी एक बार वनडे, सैंटनर पे फंसे हैं मैथ्यू वेड, ठीक है, खेल सकते हैं इस मैच में, सैंटनर पे भी फंसे हैं। एडम मिल के आगे चार गेंद खेली टी ट्वेंटी में, उसी पे आउट, फर्गसन के आगे दो गेंद खेली है उसी पे आउट हो बैठे, रन किया नहीं, तो मैचअप वेड के खराब है और डेथ में ये हो सकता है फेस ऑफ। स्टीव स्मिथ सेंटनर के आगे फंसे हैं, दस गेंद में केवल छह रन। फर्गसन के आगे भी फंसे हैं, ईश सोढ़ी के आगे वनडे में आउट, ट्रेंट बोल्ट के आगे वनडे में तीन बार आउट है, टी ट्वेंटी में नहीं हुए। टी ट्वेंटी में सिर्फ तेरह ही गेंद खेली है उनकी। तो सब मैचअप हमने देखे, काफी क्लियरली देखे, जो जो मैंने गौर किए थे उन पर फोकस करना। ओवरऑल हर चीज देखने के बाद आइए अपनी टीम करने चलते हैं। जब आप विकेट कीपिंग सेक्शन पे आएंगे आपको दोनों न्यूजीलैंड के ओपनर्स कॉनवे और Finn Allen wicket keeping section में ही मिल जाएंगे। दोनों ने बहुत अच्छी बल्लेबाजी करी थी। एलन के बत्तीस आए थे, कॉनवे के सिक्सटी प्लस आए थे, बट कॉनवे आपको विकेट कीपिंग भी देते हैं तो ज्यादा सेफ रहेंगे। इनफैक्ट दोनों को रखते हो तो भी मुझे कोई दिक्कत नहीं है। फिन एलन ने बहुत बेहतरीन बल्लेबाजी करी थी और ग्राउंड की डायमेंशन देखते हुए मैं फिन एलन को भी पिक कर रहा हूं। जॉश इंग्लिस अगर देखा जाए प्लेयर अच्छे हैं, लेकिन जितना इनका क्रम रह रहा है उस वजह से मैं इनको ले नहीं पाऊंगा। अब मैथ्यू वेड अवेलेबल हो गए हैं दोस्तों, हो सकता है मैच खेले, बट इनका भी जो बल्लेबाजी क्रम है मैं इन दोनों को नहीं रख पाऊंगा। तो मैं सजेस्ट करूंगा न्यूजीलैंड का ही विकेट कीपर प्लेयर रखो, ना कि आप ऑस्ट्रेलिया से किसी विकेट कीपर को पिक करो। बाई चांस अगर ऐसा हो जाता है किसी मैच में इंग्लिश ओपनिंग आने वाले हैं या कोई ऐसी न्यूज है, वो मेरा काम आपको बताना है। टेलीग्राम पे अपडेट आपको मिल जाएगा, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। बल्ले से वार्नर ने लास्ट मैच में डिसेंट किया, बहुत बढ़िया भी नहीं बहुत खराब भी नहीं। मार्श ने भाई तीन ओवर भी डाल दिए, सेवेंटी का नॉक भी खेल दिया, लास्ट तक टिके रहे, वो मुझे दिखाता है कि फॉर्म में भी है और कह सकते हो कि रिस्पॉन्सिबिलिटी से खेले, मजा आया, ठीक है। ग्लेन फिलिप्स लास्ट मैच में फिनिशिंग ही कर पाए, ज्यादा कुछ कर नहीं पाए, प्लेयर अच्छे हैं, अटैकिंग प्लेयर हैं, थोड़ी बहुत ऑफ ब्रेक भी करते हैं, बट लास्ट मैच में यूजेज नहीं मिला। ट्रेविस हेड ओपनिंग पे आपको मिलेंगे, टिम डेविड आपको फिनिशिंग करते मिलेंगे, इन्होंने रेगुलर बेस पे अच्छी फिनिशिंग करी है। मार्क चैपमैन आपको फोर डाउन पे मिलेंगे, नॉट आउट रहे थे, ज्यादा बड़ा स्कोर करने का मौका नहीं मिला था पिछले मैच में, ओवर कम थे। स्टीव स्मिथ खेलते हैं तो टू डाउन एक्सपेक्टेड है, बट चांसेस कम है। Will young भी लास्ट मैच खेले नहीं, वैसे नंबर तीन के खिलाड़ी है। मैं मार्श और वार्नर को जरूर पिक कर रहा हूँ। मन तो मेरा हेड को लेने का भी है, क्योंकि भाई जहां पे ये मैच है वहां हेड से लेके टो तक कहीं पे भी अगर आप देखोगे ना चौके छक्के लगने की उम्मीद होती है। क्यों? क्योंकि ग्राउंड छोटा है। और राउंडर्स में रचित रविंद्रन, क्योंकि वन डाउन है, भले ही ओवर नहीं किया बट बल्लेबाजी अच्छी थी, सेफ रहेगा, लेके चलो, क्या पता ओवर भी कर जाए तो added advantage. Then Glenn Maxwell है, ऑफ ब्रेक भी करते हैं, दो ओवर डाले थे लेकिन भाई महंगे साबित हुए, तीस रन खा गए, विकेट मिला नहीं, इकोनॉमी इनकी माइनस पॉइंट देके गई, बट काफी अच्छी जगह पे रहते हैं जहां इनको कैचेस मिलते हैं और बढ़िया बल्लेबाजी भी करते हैं, तो काफी हद तक सेफ्टी रहेगी मैक्सवेल के साथ। सैंटनर प्लेयर अच्छे हैं, विकेट भी निकाले दो और बल्लेबाजी भी करते हैं, फाइव डाउन पे सेफ रहेगा, लेके चलो। तो मैथ्यू शॉर्ट लास्ट मैच खेले, फाइव डाउन कुछ करने का मौका नहीं मिला। सिमिलरली क्लार्कसन को भी कुछ खास करने का मौका मिला नहीं, क्लार्कसन भी कुछ मीडियम पेस करते हैं, मैथ्यू शॉर्ट ऑफ ब्रेक करते हैं, बट बॉलिंग में इनका उपयोग नहीं हुआ, तो मैं लेके भी नहीं चलूंगा। इनफैक्ट मुझे लगता है बेंच भी हो सकते हैं मैथ्यू शॉर्ट। बॉलिंग में पूरे मैच की सबसे जबरदस्त बॉलिंग लॉकी फर्गसन ने करी थी और ऑकलैंड में इनका रिकॉर्ड भी अच्छा है। अगर न्यूजीलैंड बॉल फर्स्ट करे बेहतर रहेगा, फर्गसन को रखो क्योंकि डेथ बॉलर हैं। मिचेल स्टार्क ने भी ओवर डाले थे, विकेट इनको एक ही मिला था, जो मिला था इनको स्टार्टिंग में छठे ओवर में, मुझे इनफैक्ट कहना चाहिए, जो ओपनर फिन एलन का था, दो कैच भी किए थे आई थिंक स्टार्क ने। कमिंस ने एक विकेट निकाला था, हेजलवुड को विकेट नहीं मिला था। ट्रेंट बोल्ट इस मैच में आएंगे, एडम मिल्ने को एक विकेट मिला था और एडम मिल आई थिंक इस वेन्यू पे डिसेंट विकेटें निकाली हैं, तो अच्छे प्लेयर हैं।
Adam Zampa leg spinner last match में नहीं चले। हेजलवुड मीडियम पेस अच्छी डाली थी, चार ओवर छत्तीस रन दिए, एक दो मौके बने थे बट विकेट नहीं ले पाए, ठीक है। इस सोडी लेग स्पिनर है बट लास्ट मैच में नहीं चले। Nathan Ellis, Spencer Johnson, Ben Sears, इनमें अगर एलिस और स्पेंसर जॉनसन खेले विकेट टेकर अच्छे हैं, मैं चयन कर सकता हूँ। और मुझे टी ट्वेंटी में थोड़े बेहतर बॉलर लगते हैं, बढ़िया बॉलर्स हैं ये, बढ़िया एक्सपेरिमेंट करते हैं लाइन लेंथ के साथ भी और डिसीव करते हैं स्लोअर वन से भी। अब मैं किसके साथ गया हूँ, मैं पहले तो लॉकी फर्गसन को रख रहा हूँ, पैट कमिंस सिक्स डाउन पे बैटिंग भी कर रहे हैं। एंड भाई एक चीज देखने वाली है, इन्होंने बीसवां ओवर डाला था इसलिए मैं इनको भी रख रहा हूँ, उस टाइम पे विकेट जाती है। ट्रेंट बोल्ट आपके एक सेफ प्लेयर बन जाएंगे अगर आपको लेने हैं, स्टार्क आपके सेफ प्लेयर बन जाएंगे, दोनों लेफ्ट आर्मर्स अच्छे हैं। मैं एक काम कर रहा हूँ, पहले तो मैं ट्रेविस हेड को रख रहा हूँ जो ओपनिंग पे आएंगे, साथ में मैं यहाँ पे यही काम कर रहा हूँ, स्टार्क को रख रहा हूँ, थोड़ी सेफ्टी रहेगी टीम में। मेरा मन है मैं जॉश हेजलवुड को ले लूँ, और आप हैरान मत होना अगर मेरी जो मेरी फाइनल टीम है उसमें अगर मैं बॉलिंग में चेंज करूं, बट फिलहाल मेरी ये टीम है। फाइनल टीम आपको मिलती है टेलीग्राम पे, लेकिन क्या मैं टीम प्रोवाइडर हूँ? नहीं, मैं अपनी टीम आपसे शेयर करता हूँ क्योंकि आप मुझे बहुत पसंद हो सब, और आपको मैं पसंद हूँ, तो हेल्प होती है एक दूसरे की। और साथ में जो सबसे अच्छी बात है, सबसे अच्छी बात, इतना चीज़ बताता हूँ जिससे आप बेस्ट से बेस्ट कर पाओ, सब ऑप्शंस ऑडियोज भेजूंगा ताकि आप बेस्ट कर पाओ। अब सीवीसी सुन के चलना। सीवीसी देखो, मार्श मैक्सवेल काफ़ी ज़्यादा सेफ ऑप्शन है, ठीक है, रचिन भी काफ़ी लोग कर सकते हैं, बट मैं मार्श मैक्सवेल पे ज़्यादा जाऊंगा, ऑलराउंड रोल मिल रहा है। देन अगर आपको और किसी पे जाना है तो मे बी आप किसी ओपनर को ट्राई कर सकते हो ऑकलैंड के ग्राउंड पे। मैंने फिलहाल अपनी कप्तानी मार्श को दिया, वाइस कैप्टनसी मैक्सवेल को दी है, दोनों आपको थोड़े बहुत ओवर दे सकते हैं। बैटिंग तो दोनों की ब्रिलियंट है, पावर हिटर है, ऑकलैंड के स्टेडियम पे पावर हिटर्स ईडन पार्क में चल सकते हैं। तो captaincy Marsh, vice captaincy Maxwell, मेरी टीम है तैयार। आपकी क्या होगी भैया कमेंट में बता दो, चेंज क्या कर रहे हो। बाकी वुमेन आईपीएल का वीडियो आ गया, आपने नहीं देखा तो जल्दी जाके देख लो क्योंकि वहां हमारे मजे होने वाले हैं। चैनल पर सब्सक्राइब करके चलना, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम का भी आपको देखने को मिलेगा लिंक। जल्दी से अगली वीडियो में आना, तभी तो आपका ध्यान रख पाऊंगा।